Hello Everyone, आज के इस वीडियो में Elimination Method से X and Y की वेल्यू Find करना सिखाऊंगा बिलकुल असान तरीका है वीडियो कम्प्लीट देखना आपको अच्छे ही समझ आ जाएगा कि Elimination Method से X and Y की वेल्यू कैसे Find करते है तो चलिए वीडियो सुरू करते है यहाँ पर एक सवाल है 3X प्लस 4Y इक्वल 10 2X माइनस 2Y इक्वल 2 ठीक है हमें इसको Elimination Method से Solve करना है तो यह Equation 1 है और यह Equation 2 है ठीक है इसमें क्या करना होता है यहाँ पर दोने नंबर को Same करना होता है यहाँ पर या यहाँ पर दोने में से किसी जगा पर हमें नंबर को Same करना है यहाँ पर 3X है यहाँ पर 2X है तो क्या करेंगे इस 3 को Equation 2 से Multiply कर देंगे और इस 2 को Equation 1 से कर देंगे ठीक है ऐसे Cross कोना कोनी ठीक है अब Multiplycation करेंगे तो 2, 3 जा 6X पलस है तो पलस 2, 4 जा 8Y और 2, 10 जा 20 हो गया आप Second Equation को 3, 2 जा 6X माइनस 3, 2 जा 6Y इक्वल 3, 2 जा 6 हो गया अब क्या करेंगे माइनस करेंगे जब माइनस करते है तो Sign Change कर देते है पलस है तो माइनस माइनस है तो पलस पलस है तो माइनस यह पलस 6X माइनस 6X कैंसल हो जाएगा तो यहां बचा क्या पलस 8Y पलस 6Y तो यह हो गया 14Y ठीक है अब 20 माइनस 6 14 आ गया तो Y की वेल्यू कितने आ गई 14 by 14 इसको कैंसल करेंगे तो यह आ जाएगा 1 तो Y की वेल्यू कितने आ गई 1 आ गई अब हमें निकालना है X की वेल्यू X की वेल्यू कैसे निकालेंगे equation 1 या 2 दोने में से किसी एक में Y की वेल्यू पुट कर देंगे तो X की वेल्यू निकल जाएगे मान ले फर्स्ट एक्वेशन ले रहा हूँ 3X प्लस 4Y इक्वाल 10 ठीक है equation 1 लिया है मैंने आब Y के वेल्यू पुट कर देंगे तो 3X प्लस 4 इन्टू Y के वेल्यू पुट करेंगे इक्वाल 10 तो 3X प्लस 4 वेल्यू जाएग 4 इक्वाल 10 तो 3X यह जाएगा 10 यह प्लस 4 है इसको इधर लाएगे तो यह माइनस 4 हो जाएगा तो 3X इक्वाल 10 माइनस 4 6 हो गया तो X कितना आ गया 6 by 3 इसको काटेंगे तो यह जाएगा 2 तो X की वेल्यू कितनी आ गई 2 आ गई ठीक है तो X की वेल्यू 2 और Y की वेल्यू 1 आ गया किस मैटर से सॉल्फ के है Elimination मैटर से I hope आपको समझ आ गया होगा कि Elimination मैटर से X एड़ वाई की वेल्यू कैसे फाइंड करते है वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना धन्यवाद